नमस्कार दोस्तों दैन रवाइड गाई चैनल में आपका स्वागत है तो दोस्तों आज कि इस वीडियो में मैं कंपेर करने वाला हूं एक्जनॉस का 7870 और स्नैपड्राइगन का 450 आप इस वीडियो को पूरे अंतक देखें तब जरा को पदा चले कि क्या-क्या इसमें डिफ इसमें आपको प्रोश데र्शसर जो ही क्या कोंषश से में होता है कोई भी फोन में जो आपको फोन को कंट्रोल करता रंकरताई सो मैं इस वीडियो में पूरा डिटेल बताने वाला हूं तो आप इस वीडियो को लाइक करें और वीडियो पसंद दावात और सब्सक्राइब जरूरूर करें तो दाइज एक्जनॉस का 7870 और स्नैब्रेंड का 450 इन दोनों में मैं बताता हूं सिम्लाइटीज क्या क्या है तो फर्स जो यह दोनों बना हुआ है वह टेकनोलोजी है एक और एम 64-bit का 14 नेनोमीटर का अर्खिटेक्चर देखने को मिलता है यह दोनों आपको एट कोर्स और एट त्रेट पर देखने को मिलता है जिसमें कोर्टेक्स का 53 कोर्स यूज किया गया है और इन दिनों का जो प्लॉक स्पीड है वह फॉस्ट जो स्नै गेमिंग में आपको हिल्प कर सकता है अगर आप गेम खेलते हैं और इसमें आपको हेवी वर्ट करते हैं तो एक्जनॉस का जो 7870 है वह स्नैपड्रेगन के 450 से तीछे है तो अगर आपको कोई फोन लेना हो तो आप स्नैपड्रेगन का 450 ही चूज करें और अगर आपको गेम स्नैपड्रेगन का 450 में यूज किया गया है और बहुत ही जादा सुपिरियर आपको करो साजी चार्थ चैम्रा का बात करूं तो अपको इसमें आपको एजडी का भी सपोर्ट मिलता है वहीं आप 50 का बात करूं तो 450 में आपको देखने को मिलता है 21 मेगा पिक्सल का फ्रंट और रेर का सपोर्ट और डूल में आपको मिलता है इनका बात को तो 300 MB का इसमें आपको डाउलोड स्पीड मिलता है और 150 MB का आपको अप्लोड स्पीड मिलता है तो अगर आप चूज करते हैं Samsung के M10 के साथ और Realme के C1 के साथ तो आप definitely Realme के C1 के साथ जाहिए क्योंकि उसमें आपको Snapdragon का 450 यूज किया गया है तो अगर आपको मेरे यह वीडियो पसंद आप आप इस वीडियो को लाइक करें और में चैनल को सब्सक्राइब करें करें आपको